नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों आज मैं लेकर के आया हूँ camlin का फाउंटेन पेन और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका नाम है camlin 45। तो ये बिल्कुल parker की नकल है। देखिए मेरे पास parker 45 फाउंटेन पेन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी सिमिलैरिटी है, लगभग बिल्कुल उसी तरह का फाउंटेन पेन आपको ये मिल जाता है। यहाँ पे देखिए क्लिप बिल्कुल सेम आपको parker की ही क्लिप का एक आपको कॉपी मिल जाएगी, कैप भी उसी तरह की है, हालांकि दोनों का मटेरियल थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे आप देखिए ये जो है parker की जो कैप है इसका material stainless steel brush pattern में, और ये है camlin, इसकी कैप देखिए इसका थोड़ा सा मटेरियल आपको लोअर साइड में मिल जाता है, हालांकि पूरा ही मटेरियल थोड़ा सा आपको डिफरेंट मिल जाता है। प्लास्टिक की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है camlin की, camlin 45 देखिए यहाँ पे तो, लेकिन अगर ओवरऑल आप देखा जाए यहाँ पे दोनों बिल्कुल सिमिलर फाउंटेन पेन आपको मिल जाते हैं। थोड़ा डायमेंशन में आपको ज़रूर डिफरेंस मिल जाएगा, ये थोड़ा सा मोटा सा है और ये थोड़ा सा पतला है। यहाँ पे भी देखिए पीछे की तरफ आपको मैं दिखा देता हूँ, दोनों में थिकनेस में आपको डिफरेंस मिल जाएगा, जो टेपर है वो आपको अलग मिल जाएगा। तो इसमें देख लेते हैं, ये कैप टेपर कैप आपको मिल जाती है स्टेनलेस स्टील की, और यहाँ पे देखिए camlin लिखा हुआ है, केवल camlin ही लिखा हुआ है, पीछे की तरफ 45 या मेड इन ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है। और ये है फाउंटेन पेन, ये देखिए प्लास्टिक पूरा मैं वो ओपन करके दिखा देता हूँ। ये टेपर आपको इसकी बॉडी मिल जाती है parker 45 की तरह, और यहाँ पे बड़ा बड़ा लिखा हुआ है camlin 45 रजिस्टर्ड। और ये देखिए यहाँ पे आपको ये रिंग मिल जाता है, एक एसएस का रिंग है, और ये ओपन करके दिखाता हूँ, ये एक फिटिंग है इसके अंदर, ये ये पूरी निकल जाती है इस तरीके से, ये फिटिंग है। और ये ये हुडेड, ये देखिए हुड है आपका जो सेक्शन है, ये हुडेड निब इसमें आपको मिलता है। और ये ये देखिए निब आपको camlin का जो निब होता है उसी तरह का होता है, टिप फाइन लिखा रहता है, वही सब इसके ऊपर भी लिखा हुआ है। पतला निब है, zero zero size I think इस निब का है। और ये फीड फीड ठीक ठाक फीड आपको मिल जाती है। और ये आपको वो असेंबली मिलती है जिसके अंदर निब और फीड फिट की गई है। और पीछे की तरफ आपको rubber sac reservoir, ink reservoir आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको इस तरीके से ये फिट करना है। और हुडेड निब थोड़ा सा डिफरेंस इसमें दोनों में आपको डिफरेंस यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, जो parker में और camlin में है। ये देखिए यहाँ हुडेड निब मिलता है और parker का निब आपको फ़िश माउथ की तरह मिल मिलता है निब आपको। इसका दोनों का निब डिफरेंस बहुत ज़्यादा आपको मिल जाता है। parker का निब बहुत ही बेहतरीन है और camlin का निब उतना अच्छा नहीं है। एक सिंपल साधारण सा आपको निब इसमें मिलने वाला है। एक्चुअली camlin सस्ते फाउंटेन पेन बनाता था इंडियन मार्केट को ध्यान में रख करके, तो उसी तरीके से ही कॉपी करता था और उसी तरीके का मटेरियल इस्तेमाल करता था। I think camlin बहुत सारे फाउंटेन पेन parker की कॉपी करके बनाए हैं camlin ने। हालांकि केवल camlin नहीं, बहुत सारी कंपनियां हैं जो parker को कॉपी करती थी, शेफर को कॉपी करती थी। तो ये फाउंटेन पेन आपको मिल जाता है। ink भर लेते हैं और चला करके देखते हैं, दोनों को कंपेयर कर लेंगे हम लोग कि दोनों फाउंटेन पेन कैसे चलते हैं। जो ink इस्तेमाल करने वाला हूँ वो लैपिस बार्ड ink इस्तेमाल करने वाला हूँ मैं। ओपन कर लेते हैं। तो ink मैंने भर ली है, क्लीन करेंगे और एक राइटिंग सैंपल ज़रूर हम लेने वाले हैं। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर वाला camlin 45 जो है उससे लिखा है और नीचे वाला parker 45 से मैंने लिखा है, और दोनों की लिखाई के अंदर आप डिफरेंस देख सकते हैं। camlin जो 45 है ये स्क्रैची निब है, पतला निब है, और जिस तरह के camlin के निब आते हैं उसी तरह के का निब आपको इसमें मिलता है, यानी कि बहुत ज़्यादा स्मूथ आपको नहीं मिलेगा। जबकि parker 45 का बहुत ही बेहतरीन सा निब आपको इसके साथ मिलता है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो प्राइस के हिसाब से camlin 45 काफ़ी सस्ता फाउंटेन पेन है और अपनी वैल्यू जो है इसकी उसके हिसाब से ये ओके फाउंटेन पेन है, ठीक फाउंटेन पेन है और देखने में भी काफ़ी अच्छा सा फाउंटेन पेन लगता है। आजकल नहीं मिलता है, विंटेज फाउंटेन पेन है, मुझे बाई चांस ये sailor से मिल गया है तो मैंने मंगाया और मैंने सोचा कि आप लोगों को मैं आपके सामने रखूं कि पार्क camlin जो है इस तरह के फाउंटेन पेन भी बनाता था। और अगर आपको कहीं आप कलेक्टर हैं और कहीं ये फाउंटेन पेन मिले तो आप ले करके बाई करके रख सकते हैं। हालांकि देखा जाए तो उतना ज़्यादा बेहतरीन फाउंटेन पेन आपको ये मिलने वाला नहीं है, जबकि ये parker 45 अगर आपको मिले तो ये ज़रूर आप बाई कीजिएगा, इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन फाउंटेन पेन ये parker की तरफ से आपको मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।